नमस्कार, तो चलिए स्वागत करते हैं आपका DV News में। मालदीव में विमानन प्लेटफार्मों पर तैनात भारतीय सैन्य कर्मियों को कुशल भारतीय तकनीकी कर्मियों से रिप्लेस किया जाएगा और इसकी घोषणा विदेश मंत्रालय ने गुरुवार को की है। यह कदम माले से भारतीय सैनिकों की वापसी के लिए मोहम्मद मुइज्जू के नेतृत्व वाली मालदीव सरकार के औपचारिक अनुरोध के बाद उठाया गया है। इसी को लेकर 2 फरवरी को नई दिल्ली में दूसरी हाई लेवल कोर ग्रुप की बैठक हुई और तीसरी मीटिंग इस महीने के अंत में होने वाली है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने दिल्ली में एक साप्ताहिक प्रेस ब्रीफिंग के दौरान कहा कि मालदीव में मौजूदा कर्मियों की जगह सक्षम भारतीय तकनीकी कर्मियों को रखा जाएगा। भारत तीनों एविएशन प्लेटफॉर्म से अपने सैनिकों को हटाने के लिए मान गया है। वहीं 10 मार्च तक एक प्लेटफॉर्म से और 10 मई तक बचे हुए 2 प्लेटफॉर्म से सैन्य कर्मियों को रिप्लेस कर दिया जाएगा। और इसके अतिरिक्त विदेश मंत्रालय ने अपने बयान में एक और बात पर जोर दिया है। कहा गया है कि दोनों देशों ने मालदीव के लोगों को मानवीय और मेडवैक सेवाएं प्रदान करने वाले भारतीय विमानन प्लेटफॉर्मों के निरंतर संचालन को सुनिश्चित करने के लिए व्यवहारिक समाधानों पर पारस्परिक रूप से सहमति व्यक्त की है। अब इसके साथ ही दोनों देशों के बीच उच्च स्तरीय कोर ग्रुप की अगली बैठक मालदीव की राजधानी माले में आयोजित होने पर सहमति बनी है। बता दें कि बीते साल हुए चुनाव में मोहम्मद मुइज्जू ने प्रचार अभियान के दौरान इंडिया आउट का नारा दिया था और उनका ये कहना था कि मालदीव में विदेशी सैनिकों की कोई भी जरूरत नहीं है और उनकी मौजूदगी देश की संप्रभुता के लिए खतरा है। सत्ता में आने के बाद भी यह मुद्दा राष्ट्रपति मुइज्जू की प्राथमिकताओं में रहा। संसद में दिए हालिया बयान से पहले उन्होंने भारतीय सैनिकों को 15 मार्च तक मालदीव छोड़ने का अल्टीमेटम दे दिया था। यह बयान उनकी चीन की यात्रा से लौटने के बाद आया था। वर्तमान में डॉर्नियर 228 समुद्री गश्ती विमान और 2 HAL ध्रुव हेलीकॉप्टरों के साथ लगभग 70 भारतीय सैनिक मालदीव में तैनात हैं। उधर विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने यह बताया है कि भारत सरकार ने मालदीव के लिए बजट 770 करोड़ 9 लाख रुपए बढ़ा दिए हैं और उन्होंने यह भी कहा है कि अधिक जानकारी मिलने के बाद नए आंकड़ों को संशोधित कर जारी किया जाएगा। जायसवाल ने यह कहा है कि मालदीव को बजट के माध्यम से 770 करोड़ 9 लाख रुपए दिए गए हैं और यह वास्तव में पहले से काफी ज्यादा अधिक है, जबकि पहले 600 करोड़ रुपए का अनुमान लगाया गया था।